हेलो एवरीवन, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे Amara Raja Batteries के बारे में। ये स्टॉक 4 नवंबर को 10% का अपसाइड मूव रिकॉर्ड किया, जबकि पिछले काफ़ी दिनों से ये 200 डीएमए से नीचे ट्रेड कर रहा था। तो आज की इस वीडियो में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि क्या वो कारण है, क्या न्यूज़ है, क्या इन्फॉर्मेशन है जिसके बेस पे एक दिन में 10% का अपसाइड मूव दिखाया है और क्या अब सही समय आ गया है इस स्टॉक में पोजीशन बनाने का। कंपनीज के रेशियोज के बारे में डिस्कशन करेंगे, फाइनेंशियल्स के बारे में डिस्कशन करेंगे, क्या ट्रेंड सेट होने वाला है आने वाले समय में, इन तमाम चीज़ों को हम आज के इस वीडियो में समझेंगे। और आपको अगर हमारे वीडियो का कंटेंट अच्छा लगता है तो आप हमें अप्रिशिएट कर सकते हैं। अप्रिशिएट करने के लिए आपको सिंपली लाइक पे क्लिक करना है एंड नोटिफिकेशन अगर आप ऑन कर देते हो तो आपको हमारे आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशंस आपको मिल जाएंगे। चलिए अब शुरू करते हैं। तो वीडियो की शुरुआत में ही मैं बता देता हूं कि Amara Raja Batteries इंडिया की लार्जेस्ट एसिड लेड बेस्ड बनाने वाली कंपनी है। अब आप सोच रहे होंगे कि Amara Raja अगर इंडिया की लार्जेस्ट लेड बेस्ड बैटरी बनाने वाली कंपनी है तो इसके प्रोडक्ट्स को आपने शॉप्स पे Amara Raja नाम की कोई बैटरी देखी क्यों नहीं? वो इसलिए नहीं देखी क्योंकि इनका ब्रांड नेम अलग है और वो है amaron। या आपने डेफिनेटली अब इस नाम को सुना होगा, आपने बहुत सारे प्रोडक्ट्स में भी इस amaron बैटरीज का यूज़ भी किया होगा। तो यस, ये वही कंपनी है जो amaron बैटरीज बनाती है और amaron के अलावा और भी दूसरे ब्रांड्स के नाम से ये बनाते हैं, लेकिन इनकी जो ग्रुप कंपनी है उसका नाम है Amara Raja Batteries। अब सबसे पहले स्क्रीनर पे हम शुरुआत करते हैं, कंपनी के अबाउट सेक्शन को एक्सप्लोर करते हैं, जानने समझने की कोशिश करते हैं कि कंपनी क्या करती है। और ये इन्फॉर्मेशन खासकर उन लोगों के लिए और ज़्यादा यूजफुल हो जाता है जो लोग इस कंपनी में नया पोजीशन बनाने की सोच रहे हैं। ये उनके लिए इसलिए भी अच्छा हो जाता है क्योंकि उनके लिए जानना ज़रूरी है कि एक्चुअली में जिस कंपनी में वो इन्वेस्ट करने की सोच रहे हैं, स्टार्ट करना चाहते हैं, वो कंपनी करती क्या है, कंपनी की प्रेजेंस कहाँ है, किन लोगों को कैटर करती है। बात कर लेते हैं इनके जियोग्राफिकल प्रेजेंस की कि कहाँ कहाँ पे कितना इनकी सर्विसेज हैं। सो जियोग्राफिकली ये इनकी सर्विसेज जो हैं 87% जो सर्विसेज हैं यानी प्रोडक्ट्स को जो सेल करते हैं वो इंडिया में ही करते हैं, डोमेस्टिकली करते हैं। इसके अलावा 13% का एक्सपोर्ट भी करते हैं। इनके मेजर कस्टमर्स की अगर हम बात करें तो इन तमाम कस्टमर्स को आपने देखा सुना होगा, बहुत बड़े ब्रांड्स हैं और इन तमाम बड़े ब्रांड्स को ये सर्विसेज देते हैं, जिनमें Hyundai, Mahindra and Mahindra, Maruti, Tata और भी दूसरे बहुत बड़े बड़े ब्रांड्स हैं। सो ऑफ कोर्स इनका बिजनेस काफ़ी बड़ा बिजनेस है, काफ़ी बड़े बड़े कस्टमर्स हैं जिन्हें ये अपने प्रोडक्ट्स को सप्लाई करते हैं। अब बात करेंगे हम रेशियोज़ की, फाइनेंशियल्स की, और लास्ट में हम ये भी डिस्कस करेंगे कि क्या वो न्यूज़ है, वो न्यूज़ सच में न्यूज़ है, र्यूमर है, क्या है जिसके वजह से 10% का इंक्रीज़ आया है और क्या अब ये समय आ गया है इस स्टॉक में पोजीशन बनाने का, क्योंकि इंडिया इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स की तरफ बढ़ रहा है और ये जो कंपनी है आने वाले समय में क्या वो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स के लिए बैटरीज बनाएगी नहीं बनाएगी, क्या ये जो 10% का मूव है उसी से रिलेटेड है, तमाम चीज़ों को आज के इस वीडियो में समझते हैं। सो, सबसे पहले हम बात करेंगे रेशियोज़ की, जिनमें हम अगर मार्केट कैपिटलाइजेशन को देखें तो इस मार्केट कैपिटलाइजेशन इज 9726, जो कि अगर आप समझना चाहें कि मार्केट कैपिटलाइजेशन कैलकुलेट कैसे होता है तो सिंपली जो शेयर का प्राइस है उसको अगर नंबर ऑफ शेयर होल्डर से आप मल्टीप्लाई कर देते हैं तो मार्केट कैपिटलाइजेशन निकल जाता है। स्टॉक के पीई की बात करें तो पीई का एक जनरल फंडामेंटल है कि जितना कम पीई हो उतना ज़्यादा बेहतर होता है, यानी उतना ज़्यादा अच्छा सौदा है। तो इसका जो पीई है वो 16.9 है, यानी ये सौदा ठीक ठाक सौदा है। रिटर्न ऑफ कैपिटल एम्प्लॉयड की बात करें, यानी जो इक्विटी शेयर होल्डर या फिर लॉन्ग टर्म डेट्स या शॉर्ट टर्म डेट्स को यूज करके कंपनी पैसे या रेवेन्यू जनरेट करती है, उसका क्या दर है, उसका क्या रेशियो या परसेंटेज है, तो उसका है 15.6, जो कि बहुत अच्छा नहीं कहा जाएगा। 15% एक बेसिक लेवल होता है। अगर 15% का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड आता है तो कंपनी को ओके ओके कहा जाता है, और ये जस्ट उसी के आसपास का return on capital employed generate करती है कंपनी। डेट की बात करें तो डेट है इसका 122 करोड़, जो कि ओके ओके टाइप का है। प्रमोटर होल्डिंग एक बहुत अच्छा परसेंट होता है ये असेस करने के लिए कि कंपनी के क्या फ्यूचर हो सकता है या कंपनी में कितना स्ट्रेंथ, कितना दम है। जितना ज़्यादा प्रमोटर होल्डिंग, उसका सिंपल सा ये मतलब होता है कि जिन लोगों ने कंपनी की स्टार्ट करी है उन लोगों को कंपनी के बिजनेस में भरोसा है और कंपनी आगे जाने की संभावना अच्छी है। यहाँ कंपनी का जो प्रमोटर होल्डिंग है दैट इज़ 28.1%। पिछले कई सालों से ये परसेंटेज इसी के इर्द गिर्द बना हुआ है, लेकिन ये परसेंट कम ही कहा जाएगा। एक स्ट्रॉन्ग कंपनी में प्रमोटर होल्डिंग जनरली 50% से ज़्यादा का हो सकता है। बात करते हैं अगर फेस वैल्यू की, जो बहुत ज़्यादा मटेरियल नहीं होता है, इनफैक्ट इसका यूज़ सिर्फ डिविडेंड पे करने के टाइम ही यूज़ होता है। जब कोई कंपनी डिविडेंड पे करती है तो फेस वैल्यू के परसेंट के अकॉर्डिंग ही पे करती है। अब बात कर लेते हैं हम कुछ इनके पीयर्स की, और जो इनके सबसे क्लोज पीयर हैं वो हैं Exide battery. Yes, Exide battery इनके सबसे नज़दीकी पीयर्स में काउंट किए जाएंगे क्योंकि उनका एग्जैक्ट यही बिजनेस है जो बैटरीज का बिजनेस है। बाकी जो यहाँ आपको पीयर्स दिखाई दे रहे हैं, बॉश हो गया, मिंडा हो गया, मदरसन हो गया, इनके बिजनेस बैटरीज के अलावा और भी दूसरे बिजनेसेस हैं, लेकिन अगर सिर्फ बैटरी टू बैटरी इंडिया में कंपेयर किया जाए तो एक्साइड की बैटरी या amaron की बैटरी, इन दो बैटरीज का ही नाम आता है। इसलिए हम कंपैरिजन भी एक्साइड और amaron के बीच की करेंगे।
सो, अगर आप यहाँ देखें इन दो कंपनीज के अगर आप वैल्यूज़ नंबर्स को कंपेयर करें तो आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। यहाँ मार्केट कैपिटलाइजेशन अगर देखा जाए तो एक्साइड का मार्केट कैपिटलाइजेशन इज 14,921, जबकि Amara Raja Batteries का मार्केट कैपिटलाइजेशन इज 9,726। सो तकरीबन 5,000 करोड़ का डिफरेंस है मार्केट कैपिटलाइजेशन में। पी की बात करें, पी मतलब जैसा मैंने बताया था कि पी ये डिफाइन करता है कि सौदा कितना महंगा या कितना सस्ता है किसी कंपनी में लेने के लिए। सो, अगर इसका पी देखा जाए तो इसका पी बेटर है। Amara Raja की बैटरी का जो पी है दैट इज 16.86, जबकि एक्साइड का जो पी है थोड़ा महंगा इससे बोला जाएगा 20.29। बट अगर किसी स्टॉक का पी ज़्यादा है तो उसके पीछे और भी कई सारे फैक्टर्स हो सकते हैं। तो उसका फैक्टर एक ये भी हो सकता है कि कंपनी का बिजनेस जो है काफ़ी आने वाले समय में ऊपर जाने वाला हो, कंपनी में स्ट्रेंथ ज़्यादा हो, वैल्यू ज़्यादा हो, और ये वैल्यू की वजह से उसको एक महंगा पी मिल रहा है। इसके अलावा अगर हम बात करें कुछ और नंबर्स की, जैसे अगर हम बात करते हैं नेट प्रॉफिट्स की, तो नेट प्रॉफिट आप देखें तो बहुत स्ट्रेंजली दोनों के नेट प्रॉफिट ऑलमोस्ट आसपास के हैं। दोनों कंपनीज ने जो नेट प्रॉफिट इस क्वार्टर में रिपोर्ट किया है दैट इज़ 202 करोड़ का, तकरीबन तकरीबन थोड़ा बहुत वेरिएंस है, बट 202 करोड़ का प्रॉफिट दोनों कंपनीज ने किया। लेकिन अगर आप सेल्स के नंबर को अगर आप चेक करें इस क्वार्टर की तो काफ़ी अच्छा खासा फर्क दिखाई देगा। जहां एक्साइड ने 202 करोड़ का प्रॉफिट 4021 करोड़ के सेल्स पे जनरेट किया, वहीं Amara Raja Batteries ने इसी प्रॉफिट को यानी 202 करोड़ के प्रॉफिट को अर्न करने के लिए 2699 करोड़ के सेल्स से ही अचीव कर लिया। तो ये Amara Raja के लिए एक प्लस पॉइंट है। अब हम बात करेंगे क्वार्टरली रिजल्ट्स के बारे में, तो यहाँ 2019 से लेकर के 2022 के बीच का पिक्चर आपको दिखाई देगा। यहाँ आप देख सकते हैं कि कंपनी के जो सेल्स हैं साल दर साल बढ़े ही हैं। आप 2019 से इसका यहाँ हम शुरू करते हैं, सितंबर 2022 के पीरियड में अगर हम सेल्स को कंपेयर करें तो किसी वक्त में यानी 2019 में इसका सेल्स हुआ करता था 1695 करोड़, जो कि सितंबर 2022 में बढ़ करके 2699 करोड़ का सेल्स हो चुका है। सेल्स बढ़े हैं, लेकिन इसके प्रपोर्शन में आप एक्सपेंस को अगर देखें तो एक्सपेंस भी डेफिनेटली बढ़े हैं। 1403 करोड़ के एक्सपेंस से बढ़कर के 2339 करोड़ का इनका एक्सपेंस है। तो जो हमारे लिए समझने वाली बात है वो है ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन कि सेल्स भले ही बढ़ रहे हैं लेकिन जिस प्रपोर्शन में आपके एक्सपेंडिचर्स भी अगर बढ़ जा रहे हैं तो ये कोई खास बात नहीं है। मतलब कंपनी के लिए फ़ायदे की बात तब होगी जब सेल्स तो बढ़े लेकिन हमारे खर्चे कम हो। सो ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन अगर देखेंगे तो यहाँ थोड़ी सी आपको निराशा हाथ लगेगी, क्योंकि आप इसी नंबर को अगर 2019 से कंपेयर करेंगे जहां 17% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन हुआ करता था, ये घटते घटते आज की डेट में 13% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन रह गया है। तो यहाँ बहुत ज़्यादा आपको प्लस पॉइंट या खुशी वाली बात नहीं है। नेट प्रॉफिट्स की अब हम बात कर लेते हैं सीधे कि भाई कि जेब में कंपनी के कितने पैसे गए। सो 2019 में ऑफकोर्स बिजनेस छोटा हुआ करता था, उस टाइम पे 219 करोड़ का प्रॉफिट हुआ करता था, लेकिन इतना बड़ा एक्सपेंशन होने के बाद भी, सेल्स बढ़ने के बाद भी, इतने लंबे सफ़र को तय करने के बाद भी अगर आज के डेट में सितंबर 2022 के नंबर्स को देखा जाए तो 202 करोड़ का प्रॉफिट है, जिसमें पिछले कई सालों के इन्फ्लेशन भी फैक्टर इन किए गए हैं और नेट प्रॉफिट इसके कम है। अगर हम बात करते हैं ईपीएस यानी अर्निंग पर शेयर की बात करें तो ये भी घटा ही है, 12.81% से घट करके 11.84 हो गया है इसका अर्निंग पर शेयर। तो देखा जाए इतना समय लगाने के बाद में, सेल्स बढ़ाने के बाद भी नंबर्स बहुत ज़्यादा फेवरेबल नहीं हैं और ये तमाम चीज़ें कंपनी के स्टॉक प्राइसेस में भी रिफ्लेक्ट हो रही हैं। आने वाली कुछ स्लाइड्स में आपको तमाम चीज़ें दिख जाएंगी। अब चलिए कंपनी को असेस करने के लिए चार पैरामीटर्स के बेसिस पे हम इवैल्यूएट करेंगे, यानी रिटर्न ऑन इक्विटी कैसी रही, स्टॉक के प्राइसेस पिछले 10 सालों के कंपैरिजन में किस तरीके से मूव किए हैं, कंपाउंडेड सेल्स ग्रोथ कितनी रहती है और प्रॉफिट का ग्रोथ कंपाउंडेड क्या रहता है। तो आपको दिखाई देगा कि अगर हम सेल्स की बात करें तो सेल्स आपको काफ़ी अच्छा दिखाई देगा। 10 साल पहले जो इनका कंपाउंडेड ग्रोथ अगर आप देखें तो 14% का हुआ करता था, 5 ईयर के पीरियड में अगर आप देखें तो 10% का, 3 ईयर के पीरियड में आप देखें सो इट्स 9% है और ट्रेलिंग 12 मंथ यानी पिछले 12 महीने के अगर पीरियड को आप कंपेयर करेंगे या देखेंगे तो आपको 20% का कंपाउंडेड सेल्स का ग्रोथ दिखाई देगा। इसी चीज़ को अगर आप प्रॉफिट्स के नंबर में देखना चाहें कि 10 साल के पीरियड, 5 साल के पीरियड और 3 साल के पीरियड में प्रॉफिट्स की कंपाउंडेड ग्रोथ क्या रही, तो यहाँ पे आपको निराशा हाथ लगेगी। 10 साल का जो कंपाउंडेड ग्रोथ है दैट इज 9%, 5 ईयर्स की अगर हम बात करें तो 2%, 3 ईयर्स की अगर हम बात करें तो अगेन 2%, लेकिन पिछले 12 महीने यानी ट्रेलिंग 12 मंथ्स की अगर बात करें तो नेगेटिव, यस, माइनस इलेवन परसेंट का है। अगर हम स्टॉक के प्राइसेस की बात करें तो यहाँ भी आपको अगेन निराशा ही हाथ लगेगी। 10 साल के पीरियड का अगर हम बात करें तो it was increasing with a increase of 8%, 5 साल की अवधि में अगर देखा जाए तो माइनस फोर परसेंट, तीन साल के पीरियड में देखें तो माइनस पाँच परसेंट और अगेन अगर ट्रेलिंग 12 मंथ की बात करें पिछले 12 महीनों की तो आपको माइनस नाइनटीन परसेंट का दिखाई देगा। लेकिन माइनस उन्नीस परसेंट के होने के बाद क्या हम ये बोल दें कि अब ये स्टॉक अपने उस लेवल पे आ चुका है जहां से अब पलटने की संभावना बन रही है, और क्या अब कंपनी कुछ ऐसा नया करने वाली है जो आने वाले समय में इसको अच्छा बेनिफिट दे सकती है? इन तमाम चीज़ों को अगले स्लाइड्स में भी समझेंगे। रिटर्न ऑन इक्विटी की बात करें कि यानी जिन लोगों ने भरोसा दिखा करके कंपनी में इन्वेस्ट किया उन्हें क्या रिटर्न मिला, तो 10 साल के पीरियड में अगर आप चेक करेंगे तो 19% का रिटर्न ऑन इक्विटी था, पाँच साल के पीरियड में देखें तो 15 परसेंट, तीन साल के पीरियड में 15 परसेंट और लास्ट ईयर की अगर बात करें तो 12 परसेंट। तो यहाँ भी घटा ही है, बढ़ा नहीं है। सो ये तो थी हमारी कंपाउंडेड सेल्स, प्रॉफिट और इक्विटी की बात। अब हम चलते हैं कंपनी के असेट्स को देख लेते हैं, कंपनी की बैलेंस शीट को देख लेते हैं। कंपनी के बैलेंस शीट में जो सबसे नोटिसेबल चीज़ है या खास बात जो मैं आपको दिखाना चाहूँगा वो है कंपनी की बोरोइंग्स। सो कंपनी की बोरोइंग्स 2011 में 100 करोड़ हुआ करती थी, जो आज के डेट में बढ़कर के 122 करोड़ हो गई है और ये आपको मैंने शुरू में भी बताया था। इन्वेस्टमेंट्स की बात करें सो इन्वेस्टमेंट डेफिनेटली इनके बढ़े हैं। इन्वेस्टमेंट अगर आप देखें तो शुरुआत में 2011 में इनकी इन्वेस्टमेंट 16 करोड़ की हुआ करती थी, जो कि एक्सपोनेंशियली बढ़ करके यहाँ पे 493 करोड़ की हो गई हैं। अब हम बात कर लेते हैं कंपनी की शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के बारे में कि किन लोगों के हवाले कंपनी है, कौन लोग इस कंपनी की देखभाल कर रहे हैं। सो प्रमोटर्स, जैसा मैंने बताया था, 28.6% से शुरुआत होती है इन प्रमोटर्स की होल्डिंग, जो आज के डेट में भी सेम कंसिस्टेंट है। और अगर आप एफ I I S की और डी I S की बात करेंगे तो ये भी बहुत ज़्यादा चेंज नहीं है, थोड़ा बहुत फ़र्क पड़ा है, बहुत ज़्यादा एक दो परसेंट का चेंज आया है। और अगर आप पब्लिक की बात करें तो पब्लिक का जो परसेंट ऑफ होल्डिंग है that is more और लेस सेम, थोड़ी सी पब्लिक होल्डिंग ज़रूर बढ़ी है यहाँ पे 39.59 से बढ़कर के 43.45% हो गई है। सो आप ये बोल सकते हैं कि बहुत ज़्यादा चेंज नहीं आया है, प्रमोटर्स की होल्डिंग सेम है, डी I I same है, एफ I I same है, हाँ थोड़ी पब्लिक की पार्टिसिपेशन ज़रूर बढ़ा है। इसके अलावा अब हम बात करेंगे कि क्या वो कारण है जिसके वजह से एक दिन में 10% का मूव आया, और वो कारण आपको बता दूं कि कल तक इस स्क्रीनर वेबसाइट पे भी था, लेकिन समहाउ आज के डेट में वो इन्फॉर्मेशन दिखाई नहीं दे रही है। लेकिन मैंने कल ही ये डॉक्यूमेंट डाउनलोड कर लिया था और मैं आपको ये डॉक्यूमेंट अब दिखाने जा रहा हूं कि क्या वो कारण है, किसके वजह से इसमें रिकॉर्ड किया गया था। सो, मैं सीधे उस पीडीएफ पे आपको लेकर के चलता हूं जो मैंने यहाँ पे सेव कर रखा है। तो कंपनीज एक्ट के अकॉर्डिंग और स्टॉक एक्सचेंज रूल्स के अकॉर्डिंग किसी भी कंपनी जो कि लिस्टेड है, अगर उस कंपनी में किसी होली ओन्ड सब्सिडरी का इनकॉर्पोरेशन होने वाला है तो ये इन्फॉर्मेशन उन तमाम स्टॉक एक्सचेंज में शेयर करने होते हैं जहां ये लिस्टेड है, और ये एनएसई बीएसई दोनों जगह लिस्टेड है। तो ये डिस्क्लोजर कंपनी ने इन दोनों ही स्टॉक एक्सचेंजेस को किया है। आप देख सकते हैं यहाँ मेंशन है that this is to inform you that the board of the directors of the company at their meeting held today, that is 3rd November 2022, has approved the incorporation of a wholly owned subsidiary of the company for lithium ion battery manufacturing. Yes, ये lithium ion battery वही बैटरी है जो इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स में यूज होती है या यूज होंगी। कंपनी का जो मेन बिजनेस था that was एसिड लेड बेस्ड बैटरीज जो कन्वेंशनली पुराने व्हीकल्स में यूज़ हुआ करता था, लेकिन जैसे जैसे हम न्यूज़ में देख रहे हैं या जैसे जैसे हम आ, समझ रहे हैं कि आने वाले समय में इलेक्ट्रॉनिक व्हीकल्स का ही राज होने वाला है, तो ऐसे सिचुएशन में अगर कोई बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है और वो अपने आप को चेंज नहीं करती है तो ऑब्सोलीट हो जाएगी। सेम उसी तरीके से जैसे डिजिटल कैमरा आ जाने के बाद में जो पुराने कन्वेंशनल कोडैक के कैमरा हुआ करते थे वो ऑब्सोलीट हो गए क्योंकि उन्होंने अपने आप को वक्त रहते बदला नहीं। और अगर कोई भी बैटरी मैन्युफैक्चरिंग, चाहे वो एक्साइड हो या amaron हो, कोई भी बैटरी हो, और अगर अपने आप को टाइम के साथ बदलाव नहीं करते हैं तो ऑब्सोलीट हो जाएंगे। और इसलिए कंपनी ने अब लिथियम आयन बेस्ड बना बैटरीज बनाने के लिए एक होली ओन्ड सब्सिडरी गठित की है या बनाई है, इनकॉर्पोरेट करी है। ये कंपनी टोटली फोकस्ड होकर के लिथियम आयन बैटरीज पे ही काम करेगी। ऑल्दो कंपनी ने, अगर आप कंपनी के वेबसाइट को देखें तो आप देख सकते हैं वहाँ उन्होंने मेंशन कर रखा है कि लिथियम आयन बैटरीज पे ऑलरेडी काम कर रहे हैं, बट अब ये क्लियर हो गया है कि सिर्फ वो एक ख्याल ही नहीं है, बल्कि कंपनी सच में एक सब्सिडरी बना करके लिथियम आयन बैटरी पे फोकस कर रही है और ये एक बहुत पॉजिटिव मूव है। तो संभवतः ये वही कारण है जिसके वजह से एक दिन में 10% का अपसाइड मूव रिकॉर्ड किया गया। अब ऑडियंस के लिए एक क्वेश्चन या इनफैक्ट ये डिस्कशन की बात है कि आने वाले समय में क्या अब स्टॉक अपसाइड मूव करने वाला है। तो मेरा सजेशन है कि अभी हमें थोड़ा समय देना चाहिए और मेरी इस वीडियो को किसी भी तरीके से बाय या सेल रिकमेंडेशन के तौर पे ना लिया जाए। ये एक डिस्कशन है सिर्फ एजुकेशन और नॉलेज के पॉइंट ऑफ व्यू से। सो, मेरी राय है कि आप कुछ वक्त इंतज़ार कर सकते हैं। डेफिनेटली आने वाले कुछ हफ्तों में ये आपको एक पुल बैक दिखाई देगा, ये शेयर के प्राइसेस घटेंगे और अगर घटते हैं तो आप थोड़ी सी पोजीशन बना सकते हैं। लेकिन सिंस अपने 200 DMR को ये टच कर रहा है और हो सकता है कि इसे एक रेसिस्टेंस दिखाई दे और उसके बाद ये स्टॉक नीचे की तरफ फिर से लुढ़कना शुरू हो जाए, तो थोड़ा वेट कर सकते हैं और पोजीशन बनाने के लिए बहुत लंबा समय आपके पास, ऐसा नहीं कि रातों रात ये शेयर अपसाइड भाग जाएगा और आप इसको बाय नहीं कर पाएंगे। तो हैव सम पेशेंस और कुछ समय देने के बाद आप इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा इंतज़ार करें। अभी कंपनी के फाइनेंशियल इतने स्ट्रांग नहीं है, फंडामेंटल इतने स्ट्रांग नहीं है जिसके वजह से आप पोजीशन बनाने की सोचें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो please like the video and अगर आपकी कोई क्वेरी, सजेशन, सुझाव कुछ भी हो इस वीडियो से रिलेटेड तो आप उन तमाम चीज़ों को बताएं, पूछें, सारी चीज़ें स्वागत योग्य हैं। Okay, so until next video, bye bye and take care.